Hello friends, welcome to Studybuzz. आप में से ऐसे बहुत सारे MBA एस्पिरेंट्स होंगे जिनका जो टारगेट एग्जाम है वो NMAT और SNAP है। काफी सारे बच्चों का ईमेल था, क्वेश्चन था, सर आपने कैट के ऊपर तो पूरा Study Plan बना दिया है, NMAT और SNAP को लेके किस तरह से हमें डील करना चाहिए, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट topics हैं, मस्ट नो टिप्स क्या-क्या है और किस तरह से इन एग्जाम्स को हमें अप्रोच करना है। तो आपको इस वीडियो में कंप्लीट क्लैरिटी देने वाला हूं। NMAT के टॉप कॉलेजेस, उनकी Cutoffs, उनकी प्लेसमेंट। इसके साथ ही अगर आपको प्रिपरेशन करनी है तो एटीन्थ ऑफ सितंबर से भाई हमारा NMAT SNAP dedicated 50 day का कोर्स स्टार्ट हो रहा है, जिसमें आपकी पूरी प्रिपरेशन बिल्कुल बेसिक से एग्जाम लेवल तक की हो जाएगी। तो उसकी डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करूंगा, तो बहुत ध्यान से वीडियो देख लेना। My name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि ऐसे जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस है उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। तो अगर मैं बात करूं आपसे सबसे पहले टॉप कॉलेजेस की, because ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मोटिवेशन है, तो NMAT एग्जाम के थ्रू आप टॉप कॉलेजेस जैसे NMIMS Mumbai हो गया, XIMB का जो HR प्रोग्राम है वहां KJ Somaiya Tapi कॉलेज में जा सकते हो। इसी के साथ अगर हम SNAP एग्जाम की बात करें तो जो सिम्बायोसिस के टॉप कॉलेजेस हैं जैसे SIBM Pune, SCMHRD, SIBM Bangalore, SIIB, इनमें आप एडमिशन ले सकते हो। अगर मैं बात करूं प्लेसमेंट की तो NMIMS Mumbai का लास्ट ईयर का जो एवरेज पैकेज था दैट वाज 26.63, XIMB की बात करें तो 20.03, तापी की बात करें तो 14.8, KJ Somaiya की बात करें तो 12.23। ये सारे के सारे कॉलेजेस आप NMAT के थ्रू एडमिशन ले सकते हो। अगर मैं बात करूं SNAP कॉलेजेस की तो जो इनका सबसे फ्लैगशिप कॉलेज है SIBM Pune, उसका जो एवरेज पैकेज है दैट इज 26.77, SCMHRD का 23.71, SIBM Bangalore का 13.48 एंड SIIB Pune का 13.12। ये इनका एवरेज पैकेज है। तो आप देख सकते हो कि भाई ये जो दोनों एग्जाम्स हैं ये exam easy to moderate exam है, ये कोई डिफिकल्ट एग्जाम नहीं है और इन्हीं एग्जाम को crack करके भी आप एक ड्रीम MBA कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो जिससे आपकी बहुत अच्छी प्लेसमेंट लग सकती है। तो अगर मैं बात करूं इन एग्जाम पैटर्न की तो NMAT और SNAP का एग्जाम थोड़ा सा डिफरेंट है भाई, जो एग्जाम का स्ट्रक्चर है, पैटर्न है, वो थोड़ा सा अलग है। अगर मैं NMAT की बात करूं तो NMAT का एक अडेप्टिव एग्जाम है, ठीक है। अडेप्टिव का मतलब ये हुआ कि आप भाई इस पेपर में कोई भी क्वेश्चन स्किप नहीं कर सकते, आपको हर एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। अगर आप यहाँ पे क्वेश्चन सही करते जा रहे हो तो भाई आपका हर एक क्वेश्चन डिफिकल्ट होता रहेगा एंड उसके मार्क्स भी आपको ज्यादा मिलेंगे। एंड अगर आप क्वेश्चन गलत कर रहे हो तो आपको फिर इजी क्वेश्चन मिलेगा और उसके मार्क्स भी कम मिलेंगे। तो इस तरह से आपको ये पूरा पूरा अडेप्टिव पेपर मिलता है जिसमें आपके सामने Verbal के 36 क्वेश्चन, Quant के 36 क्वेश्चन एंड LR के 36 क्वेश्चन होंगे, टोटल 108 क्वेश्चन एंड एग्जाम आपका होगा 120 मिनट्स का, मतलब 2 आवर्स का एग्जाम है एंड आउट ऑफ 360 आपको मार्क्स मिलेंगे। अगर मैं बात करूं अब यहाँ पे कट ऑफ की भाई क्या एक सेफ स्कोर है, तो अगर आप 235 प्लस ले आते हो तो आपको सारे के सारे कॉलेज से कॉल आ जाती है। जो इनका फ्लैगशिप कॉलेज है NMIMS Mumbai, उसका जो कट ऑफ रहता है वो अराउंड 235 रहता है। इसके अलावा जो अदर कॉलेजेस है वहां पे किसी में 230, किसी में 225, किसी में 210, तो आपका जो गोल है, जो माइंडसेट है, जो आपका एक Target Score होना चाहिए वो 235 प्लस होना चाहिए। Then अगर मैं बात करूं SNAP के एग्जाम पैटर्न की, तो SNAP का एग्जाम भाई 60 मिनट्स का ही होता है। 60 मिनट्स में आपको 60 क्वेश्चंस करने हैं, जिसमें 15 क्वेश्चन आपके सामने Verbal के हैं, 25 क्वेश्चन LR के हैं एंड 20 क्वेश्चन आपके सामने Quants, data interpretation and data sufficiency के हैं। अगर मैं बात करूं यहाँ पे Cutoffs की, तो SNAP exam अगर आप 45 का एक एम लेके चलो आउट ऑफ 60 तो बहुत ही अच्छा स्कोर है, जिसके बाद आपको जो टॉप इंस्टीट्यूट है SIBM Pune, SMHRD, वहां से कॉल आ जाती है। वैसे तो वहां से कॉल आपको 42, 43 पे भी आ सकती है, बट एक सेफ स्कोर अगर हम लेके चले तो 45 plus is a very good score. अगर मैं बात करूं नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स की, तो आप NMAT और SNAP दोनों के भाई तीन तीन अटेम्प्ट्स अपीयर कर सकते हो। हाउएवर अगर आप NMAT की बात करोगे तो NMAT के कुछ कॉलेजेस तो आपका बेस्ट स्कोर एक्सेप्ट करते हैं, कुछ कॉलेजेस जैसे NMIMS Mumbai है वो आपके फर्स्ट अटेम्प्ट के स्कोर को कंसिडर करता है। वहीं पे अगर हम SNAP की बात करें तो तीनों अटेम्प्ट में से जो भी आपका बेस्ट स्कोर होगा वो आपका काउंट किया जाएगा। जब आपको एग्जाम की क्लैरिटी आ गई है तो अब बात करते हैं सिलेबस की, कौन कौन से इंपॉर्टेंट topics हैं जो आपको पढ़ने हैं। तो NMAT की अगर मैं सिलेबस की बात करूं तो लैंग्वेज में reading, comprehension, paraphrasing, error identification, sentence completion, analogies, ये सब topics आपको करने हैं। लॉजिकल रीजनिंग की अगर हम बात करें तो भाई critical reasoning, analytical puzzle, deduction, other reasoning आपके topics हैं। एंड Quants की अगर मैं बात करूं तो number properties, arithmetic, algebra, probability ये ज्यादा पूछा जाता है। NMAT में आपका TSD नहीं आता है, आपका ज्योमेट्री नहीं आता है, लेकिन भाई ये जो अदर topics है जैसे DI के case rates and table, graphs and charts, ये आपको पढ़ने होते हैं। इसी के साथ अगर मैं बात करूं SNAP के इंपॉर्टेंट topics की, तो Quants में भाई आपको भाई अरिथमेटिक का सेक्शन, नंबर सिस्टम, कुछ क्वेश्चन ज्योमेट्री से, कुछ अदर एरिया से आपको मिल जाते हैं। LR की अगर हम लोग बात करें तो बेसिक आपका coding, decoding, analogies, blood relation, number series, alphabet based reasoning, arrangement, ये सारे topics. एंड इंग्लिश में आपके आरसीज नहीं पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो आरसी की जगह भाई पिछले कुछ सालों में आप देखोगे आपके वोकैबुलरी वाले क्वेश्चन, ग्रामर वाले क्वेश्चन, ये ज्यादा क्वेश्चंस आपकी डोमिनेंस है, ठीक है। तो ये आपका SNAP का सिलेबस है। हाउएवर अगर हम बात करें कि इन दोनों एग्जाम में क्या सिमिलैरिटीज हैं, तो जो दोनों एग्जाम का डिफिकल्टी लेवल है वो इजी टू मॉडरेट रहता है। सिलेबस जो है भाई अगर आप देखोगे ओवरऑल जो कवरेज है सिलेबस की उसमें काफी topics इनके सिमिलर है, और इसीलिए ये NMAT SNAP का डेडिकेटेड crash course जो हम 18 सितंबर से स्टार्ट कर रहे हैं आपको बहुत ज्यादा हेल्प कर सकता है इन दोनों एग्जाम्स को सिंसियर एक पूरा डायरेक्शन के साथ टारगेट करने के लिए। इस कोर्स में आपको 100 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर मिलेंगे जिसमें हर एक टॉपिक आपको बिल्कुल बेसिक से कराया जाएगा एंड एक एक टॉपिक आपको भाई एग्जाम ओरिएंटेड कराया जाएगा। इसके साथ ही आपको भाई इंटरेक्टिव ई बुक्स मिलती है प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो भी आपके NMAT SNAP related questions है वही आपको मिलता है। तो ये जो आपको प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं इनको आप अपने कन्वीनियंस पे देख सकते हो। आपने टॉपिक का देखा वीडियो एंड उसके बाद आपने ई बुक से क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर लिया, तो आपकी बिल्कुल डेडिकेटेड तरीके से प्रैक्टिस हो चुकी है। इसके बाद आपको topic wise test and by full length mocks भी प्रोवाइड होते हैं। इस पूरे के पूरे कोर्स में आपको 10 नेशनल लेवल NMAT के अडेप्टिव मॉक्स मिलते हैं एंड इसके साथ ही आपको जो SNAP का पेपर है उसके 20 नेशनल लेवल SNAP के मॉक्स मिलते हैं। तो भाई बहुत ही कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव प्रिपरेशन होती है एंड एक 50 डेज का प्लान आपको प्रोवाइड होता है। हर एक दिन आपको क्या टॉपिक पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कौन से वीडियोस आपको देखने हैं, कौन सा टेस्ट देना है, एक कंप्लीट क्लैरिटी के साथ आपके पास ये पूरा पूरा प्लानर होता है। अगर आपका एग्जाम 50 डेज 60 डेज बाद है तो आराम से इस प्लानर को आप फॉलो कर सकते हो। एंड अगर आपके पास कुछ एक्स्ट्रा डेज हैं तो भाई आप आराम से अपने प्लानर को मॉडिफाई भी कर सकते हो, थोड़ा सा रिविजन के लिए टाइम निकाल सकते हो, एक बहुत ही सिंसियर तरीके से अपनी प्रिपरेशन को कंप्लीट कर सकते हो। अगर मैं बात करूं कि इन दोनों एग्जाम्स को टारगेट करने के लिए क्या आपके अप्रोच होनी चाहिए, देखो एक बात समझो, अगर आप यहाँ पे NMAT एग्जाम की बात करते हो और SNAP एग्जाम की बात करते हो तो SNAP का जो पेपर है वो आपका भाई वन आवर का एग्जाम है, ठीक है। तो वन आवर का एग्जाम है। Then NMAT की अगर हम बात करें तो ये आपका टू आवर का एग्जाम है। इसके साथ ही जो NMAT का स्ट्रक्चर है वो आपका अडेप्टिव एग्जाम है, ठीक है। एंड अगर हम SNAP की बात करें वो एक एप्टीट्यूड एग्जाम है, स्पीड बेस्ड एग्जाम है। तो इसका मतलब ये हो गया कि NMAT में जो ज्यादा फोकस आपका रहेगा वो एक्यूरेसी पर रहेगा और उसके बाद आपका फॉलोड बाय स्पीड रहेगा। ऑन द अदर एंड अगर मैं SNAP एग्जाम की बात करूं, क्योंकि यहाँ पे 60 मिनट्स में आपको पेपर करना है, तो यहाँ पे स्पीड आपके बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है, फॉलोड बाय एक्यूरेसी, ताकि आप अपने स्कोर को मैक्सिमाइज कर पाओ। तो इसके लिए भाई आपको क्या-क्या चीजें करनी है, तो सबसे पहला और सबसे फर्स्ट स्टेप आपके सामने ये है कि आप हर एक टॉपिक के भाई बेसिक्स को करोगे एंड भाई टॉपिक के कॉन्सेप्ट्स को डिकोड करना है। काफी सारे लोग गलतियां करते हैं, सर स्पीड बेस्ड एग्जाम है तो कॉन्सेप्ट सीखने नहीं, सारे क्वेश्चन शॉर्टकट से कर ले। ऐसा नहीं होता है, जब तक आपकी फाउंडेशन स्ट्रांग नहीं है आप एग्जाम को क्रैक नहीं कर पाओगे। जब आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया उसके बाद आपको प्रैक्टिस की रिक्वायरमेंट है। हर एक टॉपिक पे एम करो भाई 25 से 50 क्वेश्चन जरूर प्रैक्टिस करो, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज आपकी क्या है कि आपको इन एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए आपको भाई विड्थ कवर करनी है, किसी भी टॉपिक की डेप्थ को कवर नहीं करना है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि topics आपको कोई नहीं छोड़ने, हर एक टॉपिक का बेसिक मॉडरेट लेवल आपको करना है एंड डेप्थ में नहीं जाना, मतलब किसी भी टॉपिक के एडवांस में नहीं जाना, ताकि भाई आप अपने सारे के सारे topics कवर भी कर पाओ एंड बहुत ज्यादा आपका टाइम ही नहीं लग रहा है। एग्जाम फोकस्ड एक डायरेक्शन के साथ आपकी प्रिपरेशन हो रही है। फोर्थ इंपॉर्टेंट चीज जो आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है वो है मॉक टेस्ट। आपको दोनों के दोनों एग्जाम के मॉक्स जरूर जरूर लगाने हैं। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं? क्योंकि भाई NMAT का एग्जाम अडेप्टिव है, जब तक आप देखोगे नहीं ना किस तरह से क्वेश्चन सही करने हैं, किस तरह से कैलकुलेटेड गेस लगाने हैं, किस तरह से भाई पेपर की स्ट्रेटजी बनानी है, आप इस एग्जाम को क्रैक नहीं कर पाओगे। सिमिलरली अगर मैं SNAP की बात करूं तो SNAP में भाई 60 मिनट्स आपके किस तरह से यूटिलाइज होंगे, कौन सा सेक्शन आप पहले करोगे, कौन से क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे, कितना टाइम कहां पे डिवोट करोगे, ये सारी स्ट्रेटजी आप तभी सीख पाओगे जब आप मल्टीपल मॉक्स लगाओगे, ठीक है। एंड उनका एक कंप्लीट एनालिसिस, क्या आपसे गलतियां हो रही है, क्या गैप्स हो रहे हैं, क्या कोई ऐसा एरिया जो आप कवर अप नहीं कर पा रहे, वो सारी चीजें आपको यहाँ पे सीखनी पड़ेंगी। तो अगर आप खुद से कर सकते हो वेल एंड गुड है, पूरा टाइम टेबल मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है, काफी सारे वीडियोस हमारे चैनल पे भी उनको भी रेफर कर सकते हो, आपके पास कोई प्रैक्टिस कंटेंट है उसको यूज कर सकते हो। अदरवाइज अगर आपको एक डेडिकेटेड कोर्स चाहिए, सर मुझे एकदम टू द पॉइंट प्रिपरेशन करनी है, तो ये NMAT SNAP का कोर्स बहुत यूजफुल है, काफी अच्छे रिजल्ट्स हैं जो आपको मैं दिखाने भी वाला हूं। ये कोर्स स्टार्ट हो रहा है एटीन्थ ऑफ सितंबर से वैलिड रहेगा ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर तक। तो मतलब आपका SNAP का कोई भी अटेम्प्ट हो, NMAT का कोई भी अटेम्प्ट हो, सारे अटेम्प्ट आपके डील हो जाएंगे। इस कोर्स को भाई आप अपने विंडोज, लैपटॉप, एंड्रॉइड फोन या आईफोन में चला सकते हो। एंड इस कोर्स में आपको हंड्रेड प्लस आज के वीडियो लेक्चर मिल जाते हैं, क्वांट, एलआर, Verbal एंड हर एक टॉपिक बिल्कुल बेसिक से होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया थ्री इंटरेक्टिव ई बुक्स है जिसमें आपके एकदम NMAT SNAP स्पेसिफिक क्वेश्चन है, ये बुक्स ही आपके NMAT specific SNAP specific e books है, ठीक है। उसके बाद टेन आपको नेशनल लेवल के NMAT के अडेप्टिव मॉक्स एंड ट्वेंटी आपको SNAP के फुल लेंथ मॉक्स मिलेंगे एंड एक day by day study plan मिलेगा, फिफ्टी डेज का प्लानर, जिससे आपकी पूरी पढ़ाई स्ट्रक्चर हो जाएगी। ये जो कोर्स है ये स्पेसिफिकली डिजाइन किया गया NMAT और SNAP एस्पिरेंट्स के लिए एंड इसका जो टोटल फीस है वो है फोर्टी सेवन हंड्रेड रुपीज। इस पूरे फीस में आपके सारे के सारे वीडियो लेक्चर्स इंक्लूडेड है, सारे ई बुक्स इंक्लूडेड है, NMAT के अडेप्टिव मॉक्स इंक्लूडेड है, SNAP के मॉक्स इंक्लूडेड है। तो एक कॉम्प्रिहेंसिव प्रिपरेशन आपकी यहाँ पे हो जाएगी, ठीक है। एंड अगर आपको सिर्फ test series चाहिए, क्योंकि काफी सारे बच्चे जो कहते हैं सर प्रिपरेशन तो हो चुकी है, हमें सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, तो अगर आप सिर्फ test series लेना चाहते हो तो वो भी हमारी लॉन्च हो चुकी है। NMAT की जो test series है जिसमें आपको टेन नेशनल लेवल के मॉक्स मिलेंगे और वो सारे के सारे मॉक्स अडेप्टिव होंगे, एकदम एग्जाम एक्सपीरियंस होगा with detail analysis and solution, वो आप अवेल कर सकते हो एट नाइन नाइनटी नाइन। एंड अगर आप SNAP के मॉक टेस्ट लेना चाहते हो तो उसमें आपको ट्वेंटी नेशनल लेवल के फुल लेंथ मॉक्स मिलेंगे along with detail analysis and solution, जो बिल्कुल आपके लेटेस्ट SNAP पैटर्न इंटरफेस में होंगे, वो आप अवेल कर सकते हैं एट नाइन फोर्टी फाइव। जो बच्चा crash course ले रहा है उनको ये test series नहीं लेनी है क्योंकि आपको वो ऑलरेडी प्रोवाइड होगी, बट अगर कोई सेपरेटली एनरोल करना चाहता है तो वो इनको कंसिडर कर सकता है। एंड अगर मैं आपसे बात करूं रिजल्ट्स की, तो भाई लास्ट फ्यू इयर्स में one of the best results NMAT और SNAP एग्जाम में हमारे यहाँ से निकल रहे हैं, बच्चे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। अगर आप यहाँ देखोगे आदित्य गेरा 99.91 परसेंटाइल, शिवम 99.76, सारा 99.66, निखिल 99.60, सात्विक 99.44, नंदिता 99.72, सौरभ 99.43, अल्पांश 99.34, प्रभात 99.34, शुभम आयुष 99.12। तो भाई इतने सारे टॉपर्स रहे आप देख सकते हो जिन्होंने अपनी ड्रीम परसेंटाइल 98, 99 अचीव करी है एंड देन अपने ड्रीम कॉलेजेस को कन्वर्ट किया। इसके साथ ही अगर आप देखोगे तो NMAT में भी ऐसे ही रिजल्ट्स रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया NMAT में 235 is a very good score and यहाँ पे स्टूडेंट्स ने और भी मेहनत करके और भी अच्छे स्कोर किया है। निलंजन 274 मार्क्स, मृदुल 269, सत्य संदीप 263, राहुल जैन 259, प्रिया 255, ऋषि 249। तो इतना अमेजिंग स्कोर स्टूडेंट अचीव किया है एंड अपने ड्रीम कॉलेजेस को कन्वर्ट किया। तो अगर आप भी एक सीरियस एस्पिरेंट हो जिसका माइंडसेट बहुत क्लियर है, सर मुझे एग्जाम को क्रैक करना है एंड बहुत ही अच्छे स्कोर्स के साथ क्रैक करना है, तो इस कोर्स का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कर सकते हो। पूरा का पूरा जो कोर्स है एक बहुत ही स्ट्रक्चर्ड अप्रोच से डिजाइन किया गया है। अगर आपको डेमो लेक्चर्स देखने हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको सारे के सारे डेमो लेक्चर्स के लिंक प्रोवाइड कर दिए, उनको आप गो थ्रू करो एंड उसी को फॉलो कर सकते हैं। जो मैंने आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट टिप्स बताए हैं, जो भी इंपॉर्टेंट डिटेल शेयर करिए, टॉपिक शेयर करें, उनको सिंसियर तरीके से प्रैक्टिस कर लेना, एक बहुत ही अच्छे लेवल पे आप कॉन्फिडेंट हो जाओगे एंड इन एग्जाम को क्रैक कर पाओगे। crash course के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो ये हमारा नंबर है, इस पर आप व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हो। अदरवाइज हमारी वेबसाइट Studybuzz dot co dot in पे जाके डायरेक्ट आप एडमिशन भी ले सकते हैं। So all the very very best, thank you so much and take care.